सोशल मीडिया के जरिए अक्सर ठगी, दोस्ती और धोखाधड़ी के कई मामले पहले भी सामने आते रहे हैं, लेकिन इस बार जो नया मामला हम आपको बताने जा रहे हैं वो हैरान कर देने वाला है। केरल के तिरुवनंतपुरम में दसवीं में पढ़ने वाली एक छात्रा ने अपने ही परिवार का 75 तोला सोना करीब सैंतीस लाख रुपए अपने उन दोस्तों को गिफ्ट कर दिया जो उसे सोशल मीडिया के जरिए मिले थे। मामला जैसे ही सामने आया तो परिवार ने पुलिस में शिकायत दर्ज कराई, तब जाकर खुलासा हो पाया कि घर से चोरी हुआ सोना कहां और किसके पास गया।
एशियानेट न्यूज के मुताबिक शिबिन नाम के एक शख्स ने एक साल पहले सोशल मीडिया पर पोस्ट करते हुए अपनी आर्थिक तंगी के बारे में बताया था। इस पोस्ट पर दसवीं में पढ़ने वाली पंद्रह साल की छात्रा की नज़र भी पड़ गई और उसने शिबिन से बातें करनी शुरू कर दी। धीरे धीरे दोनों में नज़दीकी बढ़ते चली गई और शिबिन की आर्थिक मुश्किलों को दूर करने के लिए छात्रा ने एक हैरान कर देने वाला कदम उठा लिया। छात्रा ने घर में रखा हुआ पिछहत्तर तोला सोने में से कुछ अपने सोशल मीडिया के दोस्त को गिफ्ट कर दिया। इसके बाद शिबिन ने अपनी मां के जरिए सोना बेच दिया और घर का रेनोवेशन कराकर 10 लाख के करीब रुपए घर में रख दिए। उधर छात्रा के घर में जैसे ही सोना गायब हुआ तो हड़कंप मच गया। पुलिस में शिकायत दर्ज कराई तो मामले का खुलासा हो गया। पुलिस ने शिबिन और उसकी मां को अरेस्ट कर लिया है। शिबिन के घर से पुलिस को 10 लाख रुपए भी बरामद हुए हैं। छात्रा ने बाद में बताया कि उसने करीब 40 तोला सोना पलक्कड़ में रहने वाले अपने एक दोस्त को दे दिया, जिससे उसकी इंस्टाग्राम पर मुलाकात हुई थी। जैसे ही दोस्त को सोना मिला तो उसने छात्रा को ब्लॉक कर दिया। फिलहाल पुलिस मामले की तहकीकात में जुटी हुई।